प्रदेश में बिजेपी के द्वारा जो एंटी माफिया मोहीम के खिलाब प्रदशन किया जा रहा है उस पर कमलनास सरकार की महिला बाल विकास मंत्री इमर्ती देवी का बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि बिजेपी के नेताओं को आज देख लो जो साइकल से चलते थे आज क्या से क्या हो गए इन्हें माफिया केते हैं हम तो कांग्रेसी है हाती की तरह चलते चले जाते हैं और कुटे भोगते रह जाते हैं लेकिन प्रदेश में एंटी माफिया मोहीम अच्छ माफिया माफिया है जिस पर इमर्ती ने पलटवार किया है साथ ही ये भी कहा कि सिंधिया जी पर क्या कमी है जो वे माफिया बनेंगे उनके पुरवजी बहुत कुछ छोड़ गए हैं माफिया तो उनको कहते हैं इनकी तो परंपरा इनके तो माता पिता का इतना है कि विरिष्टा चार और ऐसे काम करने की जरूरत भी नहीं आज अपीजी सर्मा ने भी प्रेस कॉंफरेंस करके बताया है एंटी माफिया में इतनी कारवाई करिये हमने तो आप देख रहे हैं चाहे दूद घी में मिलावट हो चाहे जमीन भूमापिया हो आप देख रहे हमारे कमनात को कि क्या से क्या कर रहे है मद्द पर्देश में गरीबों के साथ महलाओं के साथ बेटियों के साथ अच्छा काम कर रहे है और जो मिलावट को रहे हैं भूमापिया है उन पर कड़ी से कड़ी कारावाई कर देख रहे हैं और जो भी गलत बोलता है तो हम कांगरेसी हाती हैं चलते चले जाते हैं और कुटे भूगते रहते हैं फरक नहीं पड़ता